नमस्कार दोस्तों, study with Santosh YouTube education channel पर आप सभी दोस्तों का स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम कीबोर्ड के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। कंप्यूटर तीन चीज़ों से मिलकर बनता है, इनपुट डिवाइस, आउटपुट डिवाइस और central processing unit. Input devices में सबसे बड़ा और सबसे महत्वपूर्ण जो पार्ट है वो है कीबोर्ड, ठीक है। कीबोर्ड भी एक इनपुट डिवाइस है जिसकी सहायता से हम टेक्स्ट और न्यूमेरिकल डाटा कंप्यूटर के अंदर एंटर करते हैं, ठीक है। इस वीडियो लेक्चर में आपको मैं कीबोर्ड के बारे में पढ़ाने वाला हूं, लेकिन मैंने सोचा कि आपको टेक्स्ट पढ़ाने की बजाय कीबोर्ड की सहायता से ही समझाया जाए, क्योंकि ये थोड़ा सा जो टॉपिक है वो बड़ा है और कॉम्प्लिकेटेड है, तो आप इसको कीबोर्ड से देख के पढ़ोगे तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली और महत्वपूर्ण बात है कि कीबोर्ड किसी भी कंप्यूटर की प्रमुख इनपुट डिवाइस है, ठीक है। अगर प्राइमरी इनपुट डिवाइस की बात करें तो कीबोर्ड और माउस होते हैं। अगर कहीं क्वेश्चन आ जाए कि प्राइमरी इनपुट डिवाइस कौन-कौन से होते हैं तो कीबोर्ड और माउस होते हैं, ठीक है। टाइपराइटर की तर्ज पर इसको बनाया गया है, मतलब टाइपराइटर को देखा और उसकी सहायता से इसको बनाया गया है, लेकिन टाइपराइटर से ज़्यादा बटन इसके अंदर होते हैं। जब बात बटन की चल गई है तो मैं आपको बता देता हूँ कि किसी भी स्टैंडर्ड कीबोर्ड में 100 से लेकर 104 की तक होती हैं, ठीक है। आपके एग्जाम में आ जाए कि किसी स्टैंडर्ड कीबोर्ड में कितनी की होती हैं तो 100 से लेकर 104, और इन ऑप्शन में यदि 104 दिया गया हो तो 104 बिल्कुल सही रहेगा। अगर इस कीबोर्ड की बात करें तो इसमें कितनी की हैं, टोटल 104 की हैं। अब अगर आप किसी भी कंप्यूटर के सीपीयू के बैक साइड देखोगे तो कीबोर्ड को जोड़ने के लिए एक विशेष पोर्ट बनी होती थी, लेकिन उसके बाद आजकल यूएसबी कीबोर्ड भी आने लगे हैं जिसको कहीं भी आप इंसर्ट कर सकते हैं यूएसबी में। और अब तो वायरलेस कीबोर्ड भी आने लगे हैं जिसको आपको वायर की सहायता से जोड़ने की इसको आपको ज़रूरत नहीं रहती है। किसी भी कीबोर्ड में पांच प्रकार की की होती हैं स्टैंडर्ड कीबोर्ड में। अल्फ़ा न्यूमेरिक की बात करें तो अल्फ़ा मतलब, चलो ये अलग से समझाएंगे आपको। पांच प्रकार की की होती हैं, अल्फ़ाबेट की, संख्यात्मक की, फंक्शन की, कर्सर कंट्रोल की और स्पेशल पर्पज की। नंबर एक पे यदि हम अल्फ़ाबेट कीज की बात करें तो किसी भी कंप्यूटर कीबोर्ड के अंदर कितने अल्फ़ाबेट होते हैं, 26, क्योंकि इंग्लिश में भी कितने अल्फ़ाबेट हैं, 26, ए टू जेड। ये आपको यहाँ पर मिलेंगे, इसमें आपको, आपको अलग से हाईलाइट कर देता हूँ। अल्फ़ाबेट की की संख्या कितनी होती है, टोटल 26 होती है, जिसके सहायता से हम कोई भी अल्फ़ाबेट कंप्यूटर में हम एंटर कर सकते हैं। तो ये पहला टाइप है। दूसरा है दूसरा है इसके अंदर न्यूमेरिक की, ठीक है। न्यूमेरिक की कितनी होती हैं? जीरो से लेकर नौ तक होती हैं। ये कंप्यूटर में दो जगह पर दी होती हैं। पहला जो आपकी अल्फ़ाबेट की थी उसके ऊपर जीरो से नौ तक दी होती है, ठीक है। दूसरा राइट साइड में कीबोर्ड के होती हैं। राइट साइड में कहाँ पर? यहाँ पर, ठीक है। ये जो देख रहे हो आप, ये है यहाँ पर, इसके अंदर न्यूमेरिक की दी होती हैं। इसके अंदर आपको जीरो से नौ तक संख्याएं, प्लस माइनस मल्टीप्लिकेशन और डिवाइड का साइन भी इसके अंदर ही दिया होता है। एक यहाँ पर दशमलव का निशान भी दिया होता है। इसके अलावा एक एंटर भी दिया होता है न्यूमेरिक कीपैड के अंदर ही, और एक होता है नंबर लॉक का बटन। कुल मिलाकर न्यूमेरिक कीपैड के अंदर सत्रह की होती हैं, लेकिन अगर संख्यात्मक की की बात करें तो वो कितनी होती हैं? जीरो से लेकर नौ तक, टोटल दस संख्यात्मक की होती हैं। ये था हमारा दूसरा टाइप का। तीसरा टाइप है फंक्शन की। फंक्शन की की अगर बात करें तो ये कीबोर्ड में सबसे ऊपर दी होती है, ठीक है। ये आपका कीबोर्ड है, इसके अंदर सबसे ऊपर फंक्शन की दी होती है F1 से लेकर F12 तक। ये संख्या में कितनी होती हैं? बारह होती हैं, F1 से लेकर F12 तक, ठीक है। इनका प्रयोग क्या होता है? अगर आपको कोई कार्य बार बार करना पड़ रहा है, ठीक है, तो उसके लिए हम फंक्शन की की सहायता लेते हैं। यानी बार बार करने वाले पूर्व निर्धारित कार्यों के लिए हम फंक्शन की, जिनकी संख्या कितनी होती है, टोटल बारह होती है, इनका प्रयोग करते हैं। इसका सबसे ज़्यादा यूज बैंकिंग के क्षेत्र में किया जाता है, ठीक है। लेकिन ऐसा क्वेश्चन आपका आएगा नहीं, क्वेश्चन नहीं आएगा कि फंक्शन की कितनी होती हैं, बारह होती हैं। और फंक्शन की का कार्य क्या होता है? पूर्व निर्धारित कार्य को ये करती हैं। इसके बाद नंबर चार पर आता है कर्सर कंट्रोल की, ठीक है। कीबोर्ड के जो आपका कीपैड होता है उसके जस्ट लेफ्ट साइड में, कीपैड से जस्ट लेफ्ट साइड में ये आठ की होती हैं। चार तो एरो की होती हैं जिनके ऊपर एरो के निशान होते हैं, और चार की ओर होती हैं जिन आठों की सहायता से आप कर्सर को अपनी कंप्यूटर स्क्रीन के अंदर कहीं भी ले जा सकते हैं। कर्सर क्या होता है? कर्सर एक एरो का निशान होता है जनरली। वैसे आप इसको चेंज कर सकते हो, पॉइंट का भी कर सकते हो, ठीक है, डॉट का भी कर सकते हो, लेकिन जनरली ये एरो का निशान होता है। जब आप माउस को नीचे से हिलाते हो तो ये भी आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर घूमता रहता है किसी भी ऑब्जेक्ट पर ले जाने के लिए। इस कर्सर को हम माउस की बजाय इन आठ की से भी कंट्रोल कर सकते हैं। क्या क्या है?
पहली है अप, ठीक है, ये डाउन की है, ये लेफ़्ट की है और ये राइट की है। ये एरो की हैं, आप इनको जैसे ही दबाओगे कर्सर उसी डायरेक्शन में आपका मूव करेगा। इसके अलावा चार की और भी हैं, home, end, page up, page down. अगर आप होम की दबाओगे तो जो आपका कर्सर है वो किसी भी लाइन के शुरू में चला जाएगा, ठीक है, जिस लाइन में भी आपका कर्सर है उसके शुरू में चला जाएगा। एंड की आपको लाइन के अंत में ले जाएगी और PAGE UP, PAGE UP की है जो आपको पिछले पेज पर ले जाती है और PAGE DOWN, ठीक है, PAGE DOWN की किसको ले जाती है, आपको अगले पेज पर ले जाती है। अगर आपने कोई डॉक्यूमेंट खोल रखा है और अगर आपने होम दबाया उसके अंदर तो जिस लाइन पे आपका कर्सर है उसकी शुरुआत में कर्सर आपका चला जाएगा। अगर आप PAGE UP दबाते हैं तो पिछले पेज में आपका कर्सर चला जाएगा। तो ये जो आठ की हैं, चार तो एरो की हैं और चार होम एंड PAGE UP और PAGE DOWN क्या कहलाती हैं, कर्सर कंट्रोल की कहलाती हैं, जो कर्सर को नियंत्रित कर सकती हैं। इसके बाद आता है स्पेशल पर्पज की, जो बाकी सभी की बच गई हैं, अल्फ़ाबेट की, संख्यात्मक की, फंक्शन की और कर्सर कंट्रोल की के अलावा वो सब क्या कहलाती हैं, स्पेशल पर्पज की, यानी किसी महत्वपूर्ण कार्य के लिए उनको कीबोर्ड के अंदर स्थान दिया गया है। अच्छा, स्पेशल पर्पज की में सबसे पहले बात करते हैं हम कैप्स लॉक की। ये आपके कीबोर्ड में ठीक लेफ्ट साइड में मिलेगा कैप्स लॉक, ठीक है, ऐसे। और कैप्स लॉक की क्या है, एक टॉगल बटन है। टॉगल बटन क्या होते हैं, जिनको आप एक बार दबाओगे तो वो एक्टिवेट हो जाएंगे, दूसरी बार दबाओगे तो वो आपके हो जाएंगे ऑफ स्टेट में चले जाएंगे, ठीक है। वो क्या कहलाती है, टॉगल बटन की। मतलब आप इसको एक बार दबाओगे तो ये सक्रिय हो जाएगा, दूसरी बार दबाओगे तो ये निष्क्रिय हो जाएगा। इसका यूज क्या है, जैसे ही आप कैप्स लॉक को ऑन करते हो तो जो आप ये जो अल्फ़ाबेट हैं जो आप कंप्यूटर के अंदर टाइप कर रहे हो ये आपके अपर केस में टाइप होंगे, यानी बड़े अक्षरों में, ठीक है, कैपिटल लेटर में टाइप होंगे। उसी प्रकार यदि आप इसको ऑफ स्टेट में रखते हो, इसको आप दूसरी बार दबा देते हो तो फिर ये जो सभी अक्षर हैं जो आपके अल्फ़ाबेट हैं इंग्लिश के 26, अल्फ़ाबेट की कितनी है 26, ये सारी की सारी लोअर केस में आपकी टाइप होंगी। इसके बाद नेक्स्ट है, जब टॉगल की की बात चल ही रही है तो दूसरी टॉगल की के बारे में बता देता हूँ, वो है आपकी नंबर लॉक की। जो आपको, जो आपका कीपैड था न्यूमेरिक कीपैड, उसी के अंदर होती है की नंबर लॉक की। नंबर लॉक की क्या करती है, ये भी एक टॉगल बटन है, मतलब आप इसको एक बार दबाओगे तो सक्रिय और दूसरी बार में निष्क्रिय हो जाएगी, दूसरी बार दबाओगे तब।
अगर आप इसको ऑन स्टेट में रखते हो नंबर लॉक को, तो आपके जो कीपैड है, जो आपका संख्यात्मक कीपैड है, वो आपके डायरेक्टली नंबर्स को लिखेगा। लेकिन यदि आप इसको ऑफ स्टेट में रखते हो नंबर लॉक को, तो जो आपका न्यूमेरिक कीपैड है वो एक डायरेक्शनल एरो की तरह काम करेगा। मतलब अगर यदि आप चार दबाओगे तो जो आपका कर्सर है वो लेफ्ट साइड में मूव करेगा, छः दबाओगे तो राइट साइड में मूव करेगा, दो दबाओगे तो नीचे की तरफ आपका कर्सर मूव करेगा। इसका मतलब नंबर लॉक की अगर ऑन स्टेट में है तो कीपैड से हम नंबर टाइप कर सकते हैं, अगर ऑफ स्टेट में है तो ये डायरेक्शनल एरो की तरह काम करता है। बाकी ये बात है किताबी रह गई है। आज के दिन अगर यदि आप किसी भी कंप्यूटर के अंदर नंबर लॉक दबाकर ऑफ स्टेट में रखकर कीपैड से काम करना चाहते हो न्यूमेरिक से, तो वो काम नहीं होगा, न ही उसके अंदर कर्सर मूव होगा। ठीक है, इसके बाद आता है शिफ्ट की। देखो शिफ्ट की, शिफ्ट की किसी भी कंप्यूटर कीबोर्ड में दो जगह पर होती है। ठीक है, दो जगह पर होती है। मैं आपको जगह बता देता हूँ इसकी कहाँ कहाँ पर होती है। एक तो यहाँ पर होती है एंटर के नीचे, और एक यहाँ होती है कैप्स लॉक के नीचे। कैप्स लॉक के बारे में पहले ही पढ़ चुके हैं, ये एक टॉगल की है। लेकिन शिफ्ट की आपकी टॉगल की नहीं है। ये कैसी है, दो हैं टोटल संख्या में, और ये आपकी संयोजन की होती हैं। संयोजन मतलब अकेले शिफ्ट का कोई भी यूज नहीं है, शिफ्ट को किसी दूसरे बटन के साथ इसको आप यूज कर सकते हैं। ठीक है, जैसे अगर आप शिफ्ट को दबाए रखते हो और किसी भी करेक्टर को, अल्फ़ाबेट को टाइप करते हो तो वो आपका अपर केस में टाइप होगा। लेकिन यदि आप इसको छोड़ देते हो और डायरेक्टली किसी भी करेक्टर को टाइप करते हो तो वो लोअर केस में टाइप होगा। दूसरा, अगर शिफ्ट की के साथ आपने दो दबाया है, पहले आपने शिफ्ट की दबाई उसी के साथ दो दबाया, तो दो न टाइप होके इसके ऊपर एक स्पेशल करेक्टर दिया गया है एट द रेट का, वो आपका टाइप होगा। ठीक है, इसी प्रकार से अगर यदि आप शिफ्ट के साथ नंबर चार की दबाते हो तो चार न टाइप होके डॉलर का निशान आपका टाइप हो जाएगा। तो इसका मतलब ये क्या है, एक कॉम्बिनेशन की है, संयोजन की है, किसी दूसरी की के साथ संयोजन करके इसका यूज किया जा सकता है। दूसरा, इसको यदि हम नंबर कीपैड के साथ, नंबर कीपैड के साथ यूज करते हैं, शिफ्ट के साथ यदि जीरो से लेकर नौ तक जो ये नंबर दिए गए हैं, संख्यात्मक की दी गई है कीपैड की, इसको यूज़ करते हैं तो ये संख्यात्मक कीपैड कैसे यूज़ करेगा, डायरेक्शनल एरो के रूप में काम करेगा, न कि नंबर की के रूप में। ये भी इसका महत्वपूर्ण। ठीक है, इसके बाद आती है टैब की। टैब की होती है कैप्स लॉक के ऊपर। ठीक है, इसका पूरा नाम है टेबुलेटर की। ठीक है, ये क्या करती है, कर्सर को एक निश्चित दूरी तक ले जाती है। ठीक है, इसके बहुत सारे काम हैं वैसे।
जैसे अगर आपका कर्सर यहाँ पर कुछ टाइप कर रहा है तो जैसे ही आप टैब की दबाओगे तो ये निर्धारित छः सात आठ जितने भी इसको निर्धारित किए गए हैं उतने स्थान छोड़कर कर्सर को आगे ले जाएगी। दूसरा, यदि आप किसी डॉक्यूमेंट वर्ड एक्सेल के अंदर काम कर रहे हो और आपका कर्सर कहीं किसी पॉइंट पर है तो जैसे ही आप टैब की प्रेस करते हो तो वो उससे नेक्स्ट पॉइंट पर चला जाता है, ठीक है। दूसरा, यदि आपकी, आपको कहीं ऑप्शन चुनने हैं, ठीक है, जैसे एंटर और एग्जिट का ऑप्शन है, तो एंटर के ऊपर यदि आपका कर्सर है, यदि आप टैब दबाओगे तो आपका कर्सर कहाँ चला जाएगा, एग्जिट के ऊपर चला जाएगा। मतलब किसी भी डायलॉग बॉक्स, ये डायलॉग बॉक्स है एक, के अंदर विकल्पों का चयन करता है, कौन करता है, टैब की करती है, ठीक है। इसके बाद आती है एस्केप की। एस्केप की जो होती है वो टैब की से जस्ट ऊपर होती है। इसको आप एक तरह का कैंसिल बटन मान सकते हो, ठीक है। जैसे ही आप एस्केप की दबाओगे तो जो आपका कोई भी वीडियो, एनिमेशन, स्लाइड शो चल रहा होता है वो क्या हो जाता है, पॉज हो जाता है, ठीक है, पॉज हो जाता है। वेब पेज यदि आपका लोड हो रहा है, अगर आप किसी साइट पे जा रहे हो और आपका वो लोडिंग में चल रहा है, एस्केप दबा देते हो तो वो लोडिंग आपकी रुक जाती है, ठीक है। इसके अलावा यदि आपने कंप्यूटर में कोई प्रोग्राम खोल रखा है और आप एस्केप की दबा देते हो तो वो उस प्रोग्राम को बंद करके उससे बाहर आपको ले आता है। कौन ले आता है, एस्केप की ले आती है। ये है एस्केप की। इसके बाद आती है स्पेस बार की। स्पेस बार की सिंपली एक स्पेस देने के लिए यूज जाती है। मान लिया आपने कुछ नाम लिखा, ठीक है, और उसके बाद आपने स्पेस की को प्रेस किया तो वो क्या कर देगी, एक स्थान का गैप उसके अंदर कर देगी। ये स्पेस की का प्रयोग है। इसके बाद इससे है बैक स्पेस की, ये यहाँ पर होती है। बैक स्पेस की क्या करती है, अपने ठीक बाईं ओर, ठीक है, बाईं ओर के जो भी अक्षर चिन्ह या जगह है वो उसको मिटा देती है। मतलब आपने लिख रखा है, जैसे फॉर एग्जांपल विधि लिख रखा है कहीं पे, ठीक है, और अगर आपने यहाँ पर आपका कर्सर चल रहा है अभी, ठीक है, अगर आपने बैक स्पेस की दबा दी तो ये क्या कर देगा, आई को डिलीट कर देगा। फिर से बैक स्पेस दबाओगे तो एच को डिलीट कर देगा, फिर से बैक स्पेस दबाओगे तो डी को डिलीट कर देगा। ये है बैक स्पेस का फंक्शन। इसी के पास है डिलीट की, ठीक है, बैक स्पेस के पास ही है डिलीट की। डिलीट की का फंक्शन क्या होता है, डिलीट की का फंक्शन इसके ठीक उल्टा है, ठीक है। मान लिया विधि आपने डिलीट करना था और आपका कर्सर इस साइड था, राइट साइड में, तो आप बैक स्पेस से डिलीट कर सकते हो। लेकिन डिलीट का ऑप्शन क्या करता है, अपने ठीक दाईं ओर के दाईं ओर के कंटेंट को डिलीट करता है। मान लिया आपने विधि लिख रखा है कहीं पे, ठीक है, और आपका कर्सर यहाँ पर है विधि के पहले, तो जैसे ही आप डिलीट दबाओगे तो उसके ठीक दाईं ओर का यानी राइट साइड वाला डिलीट करता है। बैक स्पेस किस साइड का करता था, लेफ्ट साइड वाला, लेकिन डिलीट ठीक इसके उल्टा काम करता है। पहले वो वी को डिलीट करेगा, फिर जैसे ही आप फिर से डिलीट दबाओगे तो वो आई को डिलीट कर देगा, फिर से डिलीट दबाओगे तो वो डी को डिलीट कर देगा। ऐसे दाईं ओर जो भी इसके अक्षर चिन्ह हैं या जगह हो उसको डिलीट कर देता है। इसके अलावा डिलीट का एक काम और है, यदि आपने किसी कंटेंट को सेलेक्ट कर रखा है, मान लिया आपने इस विधि को पूरे को सेलेक्ट कर लिया और फिर आप डिलीट दबाते हो तो फिर ये कंप्लीट को क्या कर देगा, इरेज कर देगा। ये है डिलीट का फंक्शन। इसके बाद आती है कंट्रोल की। कंट्रोल की शिफ्ट की के ठीक नीचे होती है। शिफ्ट आपको बताया था दो जगह होती है और कॉम्बिनेशन की है, ठीक है। उसी प्रकार से कंट्रोल भी कंप्यूटर में दो जगह पर, कीबोर्ड में आपके दो जगह पर होती है और ये भी एक कॉम्बिनेशन की है और ये कॉम्बिनेशन के साथ ही काम करता है। इसके लिए काफ़ी सारे शॉर्टकट भी हैं, जैसे कंट्रोल के साथ यदि आप सी का प्रयोग करते हो, कंट्रोल और उसके साथ सी जो आपकी की है उसको दबाते हो तो वो क्या कर देगा, कंटेंट को कॉपी कर देगा। कंट्रोल प्लस वी पेस्ट के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो इसका मतलब ये क्या है, एक कॉम्बिनेशन की है, जैसे शिफ्ट की की तरह, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है प्रिंट स्क्रीन की। यहाँ पर हमने लगभग काफ़ी सारी की कर ली हैं, कोई एक आधी रह गई है, लेकिन यहाँ पर जो कंप्यूटर के राइट साइड में आप देखोगे तो तीन की दी होती हैं कीबोर्ड के अंदर, जो आपका नंबर की पैड था उसके ऊपर। इनके बारे में पढ़ेंगे अब, ठीक है। प्रिंट स्क्रीन की, यदि आप इस शिफ्ट, इस की को शिफ्ट के साथ प्रयोग करते हो तो जो आपका स्क्रीन पर कुछ भी दिखाई दे रहा है उसको ये क्या कर देता है, प्रिंट कर देता है। प्रिंट स्क्रीन की क्या करती है आपकी, यदि शिफ्ट के साथ इसका यूज़ किया जाए तो ये क्या कर देती है, स्क्रीन के ऊपर जो भी फाइल, फोल्डर या कुछ भी दिखा रहा है उसको क्या कर देती है, प्रिंट कर देती है। लेकिन मैंने प्रैक्टिकली इसको यूज़ करके देखा तो ऐसा कुछ नहीं हुआ, फिर भी हमें पढ़ने के लिए इसको ऐसे ही याद रखना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद है एस सी आर एल के, इसका मतलब होता है स्क्रॉल लॉक की, ठीक है। Scroll lock key, scroll lock key क्या करता है, आपका जो कोई भी टेक्स्ट है या प्रोग्राम है उसको अस्थायी रूप से उसको रोक देता है और दोबारा दबाने पर उसको फिर से सक्रिय कर देता है। ये पॉज की के पास में होती है। पॉज की का फंक्शन भी लगभग कुछ ऐसा ही है। मान लिया आप कहीं गेम खेल रहे हो और आप यदि पॉज ऑब्लिक ब्रेक की दबा देते हो तो आपका जो प्रोग्राम है या गेम है अस्थायी रूप से रुक जाता है और दोबारा दबाने पर फिर से सक्रिय हो जाता है। तो ये था इन तीनों की के बारे में। अब एक दो की और है वो पढ़ लेते हैं। तो यहाँ पर हमने लगभग सभी की को कर दिया है। यहाँ पर जो आपका नंबर कीपैड था उसका कर लिया, ठीक है।
कौन सी की रह गई आपके बताओ। यहाँ पर मुझे दिखाई दे रही है, ये की दिखाई दे रही है, ऑल्ट की, ठीक है, और विंडो का निशान दिखाई दे रहा है, ठीक है। ये की आपकी रह गई है। ये कंप्यूटर में दो जगह पर होती हैं, स्पेस बार के दोनों साइड, ठीक है। ऑल्ट भी दो होते हैं और जो ये निशान है विंडो का, ये भी दो होते हैं। जो ये विंडो का निशान है ये मेन्यू को खोलने के लिए यूज़ किया जाता है। अगर आप किसी प्रोग्राम के अंदर हो और आप मेन्यू को एक्सेस नहीं कर पा रहे हो तो इसको आप जैसे ही दबाओगे तो आपका मेन्यू का ऑप्शन खुल जाएगा, जो कंप्यूटर के लेफ्ट साइड में यहाँ पर मेन्यू होता है। ऑल्ट की क्या है, एक मॉडिफायर की है। तीन मॉडिफायर की हैं, ये आपको याद रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ऑल्ट की, कंट्रोल की और शिफ्ट की, ये तीनों क्या हैं, मॉडिफायर की हैं। और ये कंप्यूटर में कितनी जगह पर होती हैं, दो कीबोर्ड में, सॉरी कीबोर्ड में दो जगह पर होती हैं, दो ही शिफ्ट होते हैं, दो ही कंट्रोल होते हैं और दो ही ऑल्ट होते हैं, ठीक है। ये सब क्या हैं, मॉडिफायर की हैं। ये सब एक विशेष प्रकार की की हैं और कम्बिनेशन के साथ ही कार्य करती हैं। मतलब शिफ्ट का, कंट्रोल का या ऑल्ट का अपना कोई कार्य नहीं है, ये सब मॉडिफायर की हैं, ये आपको याद रखनी है। जैसे अगर आप ऑल्ट के साथ F4 का प्रयोग करते हो, यानी फंक्शन की F4 का प्रयोग करते हो, तो जो भी आपका प्रोग्राम विंडो के ऊपर रन कर रहा है वो क्या हो जाता है, बंद कर देता है उसको कम्प्लीटली, विंडो प्रोग्राम को कम्प्लीटली बंद कर देता है, ठीक है। तो आपको याद रखना है शिफ्ट की, कंट्रोल की और ऑल्ट की क्या है, मॉडिफायर की हैं, कम्बिनेशन की हैं, और इसके अलावा मेन्यू की हो गया। तो ये यहाँ पर हम कीबोर्ड, ये यहाँ पर हमने कर लिया कीबोर्ड के बारे में। कीबोर्ड में टोटल 104 की होती हैं। ये वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर बताएं। इसके अलावा जो इनपुट डिवाइसेस हैं और आउटपुट डिवाइसेस जो रह गए हैं, आउटपुट डिवाइसेस में सबसे ज़्यादा प्रिंटर का यूज़ होता है, प्रिंटर सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, वो आपको दूसरे वीडियो लेक्चर में एक साथ ही करवा देंगे। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, खुश रहिए। जय हिंद, जय भारत।